हेलो डीएवियंस, मेरा नाम है Manish, welcome to DAV Guru. आज हम लोग class 8 का maths पढ़ने वाले हैं। चैप्टर नंबर 3 हमें पढ़ना है। वर्कशीट नंबर 1 पूरा कंप्लीट हो चुका था, उसका वीडियो आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। वर्कशीट नंबर 2 आज हम लोग स्टार्ट करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन इसमें हमें सॉल्व करने हैं, इसीलिए इसको दो पार्ट में करेंगे। एक पार्ट में अगर करना भी चाहे तो नहीं हो पाएगा क्योंकि दो ही जीबी मिलता है, अपलोड ही नहीं कर पाएंगे। आपके क्लास के ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट्स का वीडियोस आपको DAV guru पर मिल जाएगा। उनको देखने के लिए सिंपली आपको यूट्यूब पर DAV guru search करना है, इस चैनल पर आ जाना है। उसके बाद आपको प्लेलिस्ट में जाना है, जहां पर अलग-अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस के वीडियोस मिल जाएंगे और यहां से आप अपने क्लास के वीडियोस को बिल्कुल फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए ताकि जब भी हम आपके क्लास का कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका एक नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इस वर्कशीट को सॉल्व करने के लिए जितना भी इंपॉर्टेंट फार्मूला है सबको हम यहाँ पर मेंशन कर दिए हैं। इसका स्क्रीनशॉट लेकर आप नोट डाउन कर लीजिएगा। वैसे आपको पूरे वर्कशीट का पीडीएफ भी मिल जाएगा जो कि हमारे website davguru.in पर अवेलेबल होगा। यहाँ पर जितना भी फार्मूला दिया गया है इसको आपने ऑलरेडी क्लास 7 में पढ़ा होगा। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट नहीं है तो आप डायरेक्टली वर्कशीट पर भी स्किप करके जा सकते हैं। सबसे पहले आपको इस वाले फार्मूला को याद रखना है। इसको यूज़ करके हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 को सॉल्व करेंगे। आपको याद रखना है कि अगर किसी नंबर पर पावर हो और उस पर एक और पावर हो, मतलब पावर पर अगर पावर हो तो हम लोग दोनों पावर को मल्टीप्लाई कर देंगे। मतलब a to the power m और उस पर एक और पावर है n, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं a to the power m into n। Example के लिए अगर 2 टू द पावर 3 हो और उस पर एक और पावर हो 2, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं 2 टू the power 3 into 2। दोनों पावर मल्टीप्लाई हो जाएगा और इसको इक्वल हम लोग लिख सकते हैं 2 टू द पावर 6। दूसरा आपको ये दोनों फार्मूला याद रखना है जिसमें कि सेम बेस है और डिफरेंट पावर है। जैसे कि यहाँ पर देखिए ए बेस है और ए बेस है, दोनों का बेस सेम है। यहाँ पर भी दोनों का बेस सेम है लेकिन पावर आपको डिफरेंट दिख रहा है। एक जगह पावर m है, एक जगह पावर n है। अगर ऐसा कहीं पे कंडीशन आया और दोनों को मल्टीप्लाई करना हो या डिवाइड करना हो तो उस केस में हम लोग कुछ ऐसा करेंगे, a to the power m into a to the power n को हम लोग लिख सकते हैं a to the power m plus n। दोनों पावर को जोड़ देंगे और जो बेस था ना उसी बेस पर उस पावर को डाल देंगे। एग्जाम्पल के लिए 2 to the power 4 into 2 to the power 6, इसको हम लोग लिख सकते हैं 2 to the power 4 plus 6, मतलब 2 टू द पावर 10। उसी तरह से a to the power m divided by a to the power n, ये ऐसे भी हो सकता है दिया हुआ a to the power m divided by a to the power n, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं a to the power m minus n। ऊपर वाले पावर में से नीचे वाले पावर को सब्ट्रैक्ट करके उसी बेस के ऊपर में डाल देना है। एग्जाम्पल के लिए अगर हमें दिया गया है 2 to the power 10 divided by 2 to the power 6, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं 2 to the power 10 minus 6 equal to two to the power four. ये दोनों तो ऐसा कंडीशन हो गया जबकि बेस सेम हो और पावर डिफरेंट हो, लेकिन अगर इसका जस्ट अपोजिट हमें दे दिया जाए, जैसे कि डिफरेंट बेस और सेम पावर के साथ हमें दो नंबर्स दे दिए जाएं और दोनों मल्टीप्लाई में हो या डिवाइड में हो, तो हमें कैसे लिखना है उसको। पहला फॉर्मूला आपको ये वाला याद रखना है, a to the power m into b to the power m। यहाँ पर देखिए बेस अलग अलग है लेकिन पावर सेम है। इस केस में हम लोग बेस को मल्टीप्लाई कर देंगे आपस में, ए इंटू बी कर देंगे और जो पावर था ना, सेम पावर जो था उसको ऊपर में डाल देंगे। एग्जाम्पल के लिए five to the power two into six to the power two को हम लोग लिख सकते हैं five into six to the power two, यानी कि thirty to the power two. उसी तरह से अगर यही दोनों चीज़ हमें डिवाइड में दिया गया है, इसको ऐसे भी लिख के दे दिया जा सकता है या इसको ऐसे भी दिया जा सकता है, a to the power m divided by b to the power m। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं a by b to the power m। Example के लिए अगर हमें दे दिया गया है five to the power three divided by three to the power three, power same है दोनों का, बेस अलग अलग है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं five by three to the power three, पूरे पर ये पावर चले आएगा। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें सभी एक्सप्रेशंस को सिंप्लीफाई करके लिखने बोला गया है। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर है x to the power one by two into x to the power five by two. यहाँ पर x में और मल्टीप्लाई में आपको कंफ्यूज नहीं करना है। एग्जाम में जब भी आप लिखेंगे ना तो x आपको कुछ इस तरीके से लिखना है और मल्टीप्लाई आपको ऐसे लिखना है। इसको सॉल्व करने के लिए आप फॉर्मूला याद कीजिए। अगर बेस सेम होता है और पावर अलग अलग होता है, जैसे कि a to the power m into a to the power n, तो इस केस में हम लोग क्या करते हैं, a to the power m plus n, base same था और पावर अलग अलग था, इसीलिए हम लोग बेस वही रखे और पावर को आपस में जोड़ दिए। बस वही चीज़ हमें यहाँ पर करना है। इसको हम लोग लिख सकते हैं x to the power one by two plus five by two, power आपस में ऐड हो जाएगा तो हो जाएगा x to the power six by two, जिसको और हम लोग सॉल्व करेंगे तो x to the power three हमें आंसर मिल जाएगा, क्योंकि सिक्स बाई टू आपस में कैंसिल आउट होके थ्री हमें मिलेगा, वही थ्री हम लोग यहाँ पर लिख देंगे और फाइनल आंसर हमें मिल जाएगा। इस वाले बिट में भी कुछ वैसा ही है जैसा कि हमने फर्स्ट बिट में देखा था, लेकिन मल्टीप्लाई के जगह पर यहाँ पर डिवाइड है, बेस यहाँ पर सेम है और पावर अलग अलग है। ऐसे कंडीशन में हम लोग फॉर्मूला क्या देखे थे कि अगर बेस सेम हो a to the power m divided by a to the power n हो, तो उसको हम लोग लिख सकते हैं a to the power m minus n, power को सब्ट्रैक्ट करना होता है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग लिख सकते हैं x to the power six by five minus one by five, subtract कर देंगे तो हो जाएगा x to the power five by five, और फाइव बाई फाइव का मतलब वन होता है तो x to the power one लिख सकते हैं, या वन को नहीं भी लिख सकते हैं, यहाँ पर डायरेक्ट x हम लोग आंसर में लिख सकते हैं, क्योंकि पावर वन होता है तो उसको हम लोग हटा भी सकते हैं। इस वाले क्वेश्चन में देखिए पावर पर एक और पावर है जो हमने पढ़ा था, A to the power m और उस पर एक और पावर n, ऐसे कंडीशन में हम लोग पावर को मल्टीप्लाई कर देते हैं। A to the power m into n हो जाएगा यहाँ पर। इसीलिए इसको हम लोग लिख सकते हैं x to the power seven into zero. आपको पता है जीरो को किसी से भी मल्टीप्लाई करते हैं तो ज़ीरो आता है, तो x to the power zero हो जाएगा। और एक चीज़ और आपको पता हो जाना चाहिए, यहाँ से आप याद रखिएगा कि अगर हम लोग किसी भी चीज़ पर ज़ीरो पावर डाल देते हैं ना तो उसका आंसर वन आ जाता है। तो यहाँ पर हमारा फाइनल आंसर वन आ जाएगा। फोर्थ बिट को सॉल्व करने के लिए पहले थोड़ा सा सेपरेशन हम लोग कर लेते हैं ताकि समझने में आसानी हो। यहाँ पर दिया गया है five into x to the power five by six into six into x to the power one by six. इसी को फैलाकर साफ साफ यहाँ पर लिख दिए हैं five into x to the power five by six into six फिर into x to the power one by six. ये दोनों तो होल नंबर है तो फाइव सिक्स या थर्टी अलग से हो गया, इसको कुछ नहीं करना है। अब अब हमें इन दोनों के साथ डील करना है। यहाँ पर बेस सेम दिख रहा है और पावर डिफरेंट दिख रहा है। इस केस में बेस वही रह जाएगा और पावर को आपस में हम लोग ऐड कर देंगे। फाइव बाई सिक्स और one by two, one by six आपस में ऐड हो जाएगा। दोनों को ऐड करने के बाद सिक्स बाई सिक्स हमें मिलेगा, जिसको सॉल्व करने के बाद अल्टीमेटली हमें वन मिलेगा। पावर वन होता है तो उसको नहीं भी लिख सकते हैं। तो थर्टी पहले से हमें सॉल्व हमारे पास था सॉल्व करके, और x to the power one यानी कि x, thirty into x equal to thirty x इसका आंसर हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन को आपको ध्यान से सॉल्व करना है अगर उसमें पावर नेगेटिव हो। यहाँ पर भी वही प्रोसेस हम लोग अपनाएंगे, लेकिन नेगेटिव का ध्यान हमें रखना है। यहाँ पर दिया गया है x to the power minus seven by two, तो वही लिख दिए हैं। उसके बाद टू है तो टू लिख दिए हैं, into x to the power minus one by two है तो into x to the power minus one by two दे दिए। अब ये तो अपना होल नंबर है, अकेला रह जाएगा, और यहाँ पर दोनों का बेस सेम है एक्स एक्स, तो एक्स पर पावर दोनों को हमें ऐड करना है। अब बहुत बच्चों को लगेगा कि ऐड करना है तो आप बीच में यहाँ पर माइनस क्यों दे दिए हैं। अगर आपको भी ऐसा लगता है तो आपके लिए थोड़ा सा डिटेल में हम बता देते हैं। यहाँ पर एक नेगेटिव पावर है और यहाँ पर भी एक नेगेटिव पावर है, दोनों को हमें ऐड करना है। तो हम लोग कैसे लिखेंगे, minus seven by two plus इसमें कितना ऐड करना है, माइनस वन बाई टू को ऐड करना है। यहाँ पर देखिए प्लस माइनस सिंबल एक साथ आ गया, और क्लास सेवन में हम आपको पढ़ाए थे कि प्लस माइनस सिंबल एक साथ आता है तो माइनस बन जाता है। तो ये हो जाएगा minus seven by two minus one by two. Ultimately उतना ही पहुंच गया जितना हम यहाँ पर लिखे हैं। यहाँ पर हमें मिल गया two into x to the power इतना, इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा माइनस एट बाई टू, और माइनस एट बाई टू का सॉल्यूशन हो जाएगा माइनस फोर, मतलब two into x to the power minus four. एक चीज़ आपको और याद होगा जो कि हमने वर्कशीट नंबर वन में सीखा था। आपको याद होगा कि अगर किसी नंबर पर नेगेटिव पावर हो तो उसको हम लोग पॉजिटिव बना सकते हैं। उसके लिए उस नंबर को हमें न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में ले जाना होगा और अगर वो डिनोमिनेटर है तो वापस उसको न्यूमरेटर में लाना होगा और पावर ऑटोमेटिकली पॉजिटिव बन जाएगा। यहाँ पर तो x numerator में था, इसलिए x को उठाकर डिनोमिनेटर के पास ले गए और पावर जो कि माइनस फोर था वो यहाँ पर फोर बन गया। तो two by x to the power four हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। आपके बुक में चेक कीजिएगा, ये वाला आंसर भी दिया जा सकता है और ये वाला आंसर भी दिया जा सकता है। आप ये लिखेंगे तो भी सही होगा, ये लिखेंगे तो भी सही होगा। यहाँ पर बोला गया है कि find the values of these expressions, सबका वैल्यू हमें फाइंड करके बताना है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ हमें अजीब दिख रहा है कि जो पावर है ना वो फ्रैक्शनल है। हमने सीखा था कि अगर किसी नंबर पर होल नंबर में पावर हो, जैसे कि five to the power three हो, तो हम लोग इसको आसानी से लिख सकते हैं five into five into five और हमारा आंसर वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, जो कि इसका फाइनल वैल्यू होगा। और वही चीज़ हमें यहाँ पर फाइंड करने के लिए भी बोला गया है। लेकिन यहाँ पर फ्रैक्शनल पावर है, तो सबसे पहले हमारा यहाँ पर ये एम होना चाहिए कि इस फ्रैक्शन को हम लोग किसी तरह से maths का रूल फॉलो करते हुए किसी तरह से एक होल नंबर में कन्वर्ट कर दें। जैसे ये एक होल नंबर बनेगा वैसे हम लोग इसके पावर को आसानी से ब्रेक कर सकते हैं और हमारे हमारे फाइनल आंसर तक पहुंच सकते हैं। अब इसको सॉल्व करने के स्टेप्स को ध्यान से समझिए। यहाँ पर इस पावर को हमें एक होल नंबर में कन्वर्ट करना है। इसके लिए सबसे पहले तो हमें इसके डिनोमिनेटर पार्ट को हटाना पड़ेगा किसी तरह से। यहाँ पर नाइन दिख रहा है और इस नाइन को हटाना पड़ेगा। ये नाइन कैसे हट सकता है? अगर किसी तरह से हमारे पास यहाँ पर एक नाइन आ जाए जो कि इससे मल्टीप्लाई हो, तो ये नाइन और ये नाइन कैंसिल आउट हो जाएगा और उसके बाद हमारे पास सिर्फ माइनस टू बचेगा। अब इस माइनस टू को तो हम लोग आसानी से प्लस टू बना सकते हैं, सिर्फ न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर में या डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में चेंज कर देना होता है। तो सबसे पहले कोशिश करते हैं कि ये नाइन हमारा ख़त्म हो जाए। उसके लिए हम लोग 512 का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। थोड़ा सा कर चुके हैं। यहाँ पर टू से डिवाइड करेंगे तो 128 आ जाएगा, फिर इसको टू से डिवाइड करेंगे तो 64 आ जाएगा, फिर टू से डिवाइड करेंगे 32 आ जाएगा, फिर टू से डिवाइड करेंगे 16 आ जाएगा, टू से डिवाइड करेंगे एट, फिर टू से डिवाइड करेंगे फोर, फिर टू से डिवाइड करेंगे टू। इतना करने के बाद हमें पता चल गया कि 512 के जगह पर हम लोग two into two into two into two up to nine times कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर नौ बार टू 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 करके आया है। तो two into two into two nine times करने से अच्छा है कि हम लोग two to the power nine लिख दें, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर 512 के जगह पे two to the power nine लिख सकते हैं और उसके ऊपर क्या पावर हमें दिया गया था, माइनस टू बाई नाइन दिया गया था। अब आपको फॉर्मूला याद आ रहा होगा कि अगर किसी नंबर पर पावर हो और उस पर एक और पावर हो तो हम लोग दोनों पावर को मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं it can be written as two to the power nine into Minus two by nine. अब देखिए ये नाइन और ये नाइन कैंसिल आउट हो जाएगा, सिर्फ माइनस टू बचेगा, तो कैंसिल आउट कर देते हैं और इसको लिख सकते हैं two to the power minus two. अब इस पावर को पॉजिटिव बनाने के लिए इस टू को डिनोमिनेटर के पास ले जाना पड़ेगा, ऊपर में वन बचेगा। तो यहाँ पर इसको हम लोग लिख सकते हैं one by two to the power minus two था, अब हो जाएगा प्लस टू, मतलब वन बाई फोर हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। इसको आप डेसिमल में भी कन्वर्ट करके लिख सकते हैं अगर, अगर आपके बुक में आंसर डेसिमल में है तो। ये हो जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव। अब चलिए सेकेंड बिट पर आते हैं। यहाँ पर ध्यान से देखिए, एक नंबर है, उस पर एक पावर है और उस पर एक और पावर है। ऐसे कंडीशन में हम लोग सीखे थे कि जब भी पावर पर पावर होता है तो दोनों पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाता है, वो तो हमें सबसे पहले कर देना है। यहाँ पर पावर पर पावर था, इसीलिए दोनों को हम लोग मल्टीप्लाई कर दिए। Two by three into one by two, दोनों मल्टीप्लाई होगा, टू टू कट जाएगा और वन बाई थ्री बचेगा, जो कि यहाँ पर लिखे हैं। दोनों पावर तो सॉल्व हो गया। अब अंदर में टू हंड्रेड सिक्सटीन बचा है, इसको हमें ऐसे ब्रेक करना है ताकि यहाँ पर जो वन बाई थ्री हमें मिला है ना, इसका ये थ्री गायब हो जाए। इसके लिए टू हंड्रेड सिक्सटीन का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालना पड़ेगा, कुछ ऐसा निकलेगा। तो टू हंड्रेड सिक्सटीन को हम लोग लिख पाएंगे two to the power three into three to the power three. Base अलग अलग है, पावर सेम है, तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं two into three to the power three, या सिंपली हम लोग इसको लिख सकते हैं six to the power three. बस वही चीज़ यहाँ पर किए हैं, टू हंड्रेड सिक्सटीन को लिख दिए two to the power three into three to the power three, और फिर इसको कन्वर्ट करके लिख दिए six to the power three. अब देखिए यहाँ पर भी पावर पर एक और पावर अब हमें मिल गया, दोनों पावर आपस में मल्टीप्लाई होगा, three into one by three होगा, थ्री थ्री कट जाएगा और सिर्फ वन बचेगा, इसीलिए यहाँ पर थ्री थ्री को कटा दिए हैं और सिक्स पर पावर सिर्फ वन बचा, सिक्स पर पावर यानी कि सिक्स। ये हमारा फाइनल आंसर हो गया इसका सॉल्यूशन। तीसरे बिट में हमें ten divided by eight to the power minus one by three को सॉल्व करके बताना है कि कितना आंसर आएगा। इसको भी हम लोग सेम वही मेथड से सॉल्व करेंगे, जो हमें दिया गया है पहले उसको लिख लेना है, ten divided by eight to the power minus one by three. अब हमें इस थ्री को किसी तरह से हटाना है। अगर एट को हम लोग थ्री के पावर के टर्म में लिख दें तो ये थ्री कट जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो इसके लिए एट का प्राइम फैक्टराइजेशन हम लोग निकालेंगे। इसको हम लोग लिख सकते हैं two into two into two, तो eight equal to two to the power three हो जाएगा। अब इसी चीज़ को यहाँ पर हम लोग डाल देंगे एट के जगह पे, तो हो जाएगा two to the power three और उसके ऊपर माइनस वन बाई थ्री। आपको पता है कि अगर पावर पर एक और पावर होता है तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, बस वही चीज़ यहाँ पर की है, two to the power three into minus one by three.
नेगेटिव साइन आपको नहीं छोड़ना है, साइन अगर कहीं पर है तो उसको, उसका रिस्पेक्ट करना है, उसको भी रखना है और हिसाब से एक सिस्टमेटिक तरीके से उसको रिमूव करना है। ये जो टेन इधर था इसको हम कुछ भी अभी नहीं कर रहे हैं, छेड़छाड़ एकदम नहीं करना है जब तक इधर सॉल्व नहीं हो जाए। अब यहाँ पर आ चुका है ten divided by two to the power three into इतना, थ्री थ्री कट जाएगा, माइनस वन पावर में बचेगा, तो हमें मिल गया ten divided by two to the power minus one. आपको पता है कि पावर अगर माइनस में होता है तो उसको पॉजिटिव बनाया जा सकता है, सिर्फ हमें न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में उस नंबर को ले जाना है जिस पर पावर है। तो यहाँ पर टू को हम लोग नीचे ले जाएंगे, ऊपर वन बचेगा और नीचे two to the power one हो जाएगा। दो पर पावर एक मतलब सिर्फ दो ही बचेगा, वन बाई टू हमें मिल गया। अब हमें ten divided by one by two करना है, लेकिन डिवाइड हम लोग डायरेक्टली नहीं कर सकते हैं। डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करना पड़ेगा और डिवाइड के बाद जो भी है उसका इन्वर्स कर देना पड़ेगा। यहाँ पर वन बाई टू था तो ये टू बाई वन बन जाएगा और ये जो डिवाइड था वो मल्टीप्लाई बन जाएगा। ये सब आपने क्लास सेवन में सीखा था। तो यहाँ पर टेन इंटू टू करना पड़ेगा हमें फाइनली, टेन टू जा ट्वेंटी हो जाएगा। यही हो गया इस वाले क्वेश्चन का solution, it will be equal to twenty. Fourth bit एकदम आसान है, यहाँ पर sixteen to the power three by four दिया गया है, तो फोर को हमें कैंसिल आउट करवा देना है, तो सिक्सटीन को हमें कुछ ऐसे लिखना पड़ेगा ताकि पावर फोर के टर्म में आए। सिक्सटीन का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे तो पता चलेगा कि सिक्सटीन को ऐसे भी लिखा जा सकता है, two to the power four. तो यहाँ पर सिक्सटीन के जगह पर बस वही कर देना है, two to the power four, और उस पर एक और पावर रहेगा जो कि पहले से दिया गया था थ्री बाई फोर। अब पावर पर पावर हो गया तो दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, four into three by four, four four cancel out हो जाएगा, सिर्फ थ्री बचेगा, तो two to the power three ये हमारा फाइनल आंसर होगा। इसको सॉल्व करेंगे तो two into two into two करना पड़ेगा, जिससे कि हमें एट मिलेगा। यही हो गया इसका फाइनल आंसर। पांचवें बिट को भी हम लोग वैसे ही सॉल्व करेंगे। यहाँ पर twenty seven to the power one by three multiply करना है sixteen to the power minus one by four से। ट्वेंटी सेवन को हम लोग लिख सकते हैं थ्री टू दी पावर थ्री और वन बाई थ्री पावर पहले से था। उसके बाद सिक्सटीन को लिख सकते हैं two to the power four और ये minus one by four power पहले से था। अब पावर पर पावर दिख रहा है तो दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ पर भी पावर पर पावर दिख रहा है तो दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा। मल्टीप्लाई करने के बाद थ्री थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, वन बचेगा तो three to the power one यानी कि थ्री सिर्फ लिख सकते हैं। और यहाँ पर फोर फोर कैंसिल आउट हो जाने के बाद माइनस वन बचेगा तो हम लोग लिख सकते हैं two to the power minus one. अब इस माइनस पावर को पॉजिटिव बनाने के लिए इस नंबर को डिनोमिनेटर के पास जाना होगा। जैसे ये नीचे जाएगा तो थ्री डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा, पावर माइनस वन था पावर प्लस वन बन गया, जिसको हम लोग छोड़ भी सकते हैं। तो थ्री बाई टू यही हमारा फाइनल आंसर हो गया। अगर आप इसको डेसिमल में लिखना चाहते हैं तो आप वन पॉइंट फाइव भी लिख सकते हैं। इस वाले क्वेश्चन को देखिए, देखने में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है लेकिन बहुत आसान है, क्योंकि मात्र तीन ही स्टेप में इसका आंसर आ गया है। क्वेश्चन को पहले ध्यान से देखिए, यहाँ पर दिया गया है one divided by three to the power four, उस पर एक और पावर है जो कि है वन बाई टू, और उस पर एक और पावर है जो कि है माइनस टू। मतलब यहाँ पर पावर पर एक और पावर और उस पर एक और पावर है, कुछ इस तरीके का हमें फंक्शन दिया गया है। A to the power m, उस पर एक और पावर एन, उस पर एक और पावर ओ। अगर इस तरह का कंडीशन कभी आ जाए तो उस केस में भी हमें वही करना है, पावर्स को आपस में मल्टीप्लाई कर देना है। तो हम लोग लिख सकते हैं a to the power m into n into o, तीनों पावर्स को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे और उसी बेस पर डाल देंगे जो कि यहाँ पर दिया गया है। तो इतना कॉम्प्लिकेटेड चीज़ को सिंप्लीफाई करके हम लोग लिख सकते हैं three to the power four into one by two into minus two. यहाँ पर टू से फोर कट जाएगा, टू टू जा फोर, और टू इंटू माइनस टू करेंगे तो यहाँ पर माइनस फोर हमें मिलेगा। तो कितना छोटा हो गया उतना बड़ा expression, one by three to the power minus four आ गया। अब आपको पता है कि इस वाले माइनस को कैसे हटाना है। इस माइनस को हटाने के लिए इस नंबर को हम लोग न्यूमरेटर के पास ले जाएंगे तो हो जाएगा one into three to the power four. अब three to the power four का वैल्यू होता है eighty one, three into three into three into three, चार बार जब थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो एट्टी वन आएगा। तो एट्टी वन और इंटू वन, तो एट्टी वन ही आंसर आ जाएगा जो कि इसका फाइनल आंसर हो गया। अब इस वाले क्वेश्चन को देखिए, एकदम खतरनाक सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा लेकिन बहुत आसान है, आप इसको बस ध्यान से देखिए। यहाँ पर दिया गया twenty seven to the power minus two by three, eighty one to the power five by four और one by three to the power minus three. बस वही चीज़ यहाँ पर लिख दिए हैं। अब देखिए ट्वेंटी सेवन पर एक फ्रैक्शनल पावर है, इसे हमें होल बनाना है तो थ्री को हटाना पड़ेगा। थ्री को हटाने के लिए इसको कुछ ऐसे लिखना पड़ेगा ताकि इस पर थ्री पावर आ जाए, तभी तो दोनों मल्टीप्लाई होगा और कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ट्वेंटी सेवन को हम लोग लिख सकते हैं three to the power three, तीन गुना तीन गुना तीन सत्ताईस होता है इसीलिए। उसी तरह एट्टी वन को हम लोग लिख सकते हैं three to the power four, चार बार जब थ्री को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो एट्टी वन ही आता है। और जो सबसे अंतिम टर्म था उसका पावर नेगेटिव था, बस इसीलिए हम लोग इसको उठाकर ऊपर ले गए, ऊपर में ये मल्टीप्लाई हो गया और जो पावर माइनस में था वही पावर यहाँ पर प्लस में हम लिख दिए। वन बाई थ्री पर पावर थ्री हो गया यहाँ पर। ऐसा हम लोग बस इसीलिए किए ताकि सबको एक लाइन में लिखा जा सके। इसके बाद सिंपल प्रोसीजर है, यहाँ पर पावर पर एक और पावर दिख रहा है तो दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा। मल्टीप्लाई होने के बाद थ्री थ्री कट जाएगा और माइनस टू बचेगा, वही बस यहाँ पर लिख दिए three to the power minus two. यहाँ पर भी वही होगा, दोनों आपस में मल्टीप्लाई होगा, फोर फोर कट जाएगा, सिर्फ फाइव बचेगा, तो three to the power five हो गया। और यहाँ पर जो थ्री पावर है ना दोनों पर चले जाएगा, ऊपर वाले पर भी और नीचे वाले पर भी। तो यहाँ पर वन पर पावर भी थ्री आ गया और थ्री पर पावर भी थ्री आ गया। अगले स्टेप में सॉल्व करेंगे तो इतना हमें मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए थ्री पर पावर माइनस टू है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं one by three to the power plus two, बस इसको डिनोमिनेटर के पास भेज दिए। उसके बाद थ्री पर पावर फाइव है तो वो यहाँ पर लिख दिए हैं, और यहाँ पर वन पर पावर थ्री वन ही रहेगा और थ्री पर पावर थ्री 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 पर पावर थ्री ही रहेगा। इसको सॉल्व भी कर सकते हैं लेकिन नहीं करेंगे, अभी देखिए कट जाएगा।
अब यहाँ पर नीचे में डिनोमिनेटर की अगर हम लोग बात करें तो थ्री पर पावर टू है, थ्री पर पावर थ्री है, दोनों आपस में मल्टीप्लाई होगा तो हमें मिल जाएगा थ्री पर पावर फाइव, पावर आपस में जुड़ जाएगा और ऊपर में ये तीनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो मिलेगा थ्री पर पावर फाइव। ऊपर में जो है वही नीचे में भी हमें दिख रहा है, इसका मतलब दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा और आंसर में हमें वन मिल जाएगा। इस तरह से इतने बड़े एक्सप्रेशन को सॉल्व करने के बाद हमें एक छोटा सा नंबर मिला जो कि वन, और यही इसका फाइनल आंसर हो जाएगा। ये वाला क्वेश्चन भी बहुत आसान है, इसको सॉल्व करने के लिए तो पेन भी नहीं उठाना पड़ेगा। यहाँ पर ध्यान से देखिए, 64 to the power one by two है और अंदर में 64 to the power one by two plus one. आपको याद होगा कि पावर वन बाई टू तब हम लोग लिखते हैं जब square रूट होता है। Square रूट ऑफ 64 को हम लोग लिख सकते हैं 64 to the power one by two, इसीलिए इसको कन्वर्ट करके ऐसा हम लोग लिख सकते हैं। और ये सॉल्व करना तो आपको आता है, किस नंबर को खुद से दो बार मल्टीप्लाई किया जाएगा तब 64 आएगा, यही हमें पता करना है। तो इसको कन्वर्ट कर देते हैं रूट में, तो ये हो जाएगा root under 64 into root under 64 plus one. Sixty four का square रूट एट हो जाएगा तो एट हम लोग लिखेंगे और अंदर में एट प्लस वन हो जाएगा, equal to eight into nine equal to seventy two इसका आंसर हो गया। एक दूसरा तरीका भी है सॉल्व करने का, अब तक हम लोग जो बाकी क्वेश्चन को सॉल्व करते आए हैं उस मेथड से। यहाँ पर sixty four to the power one by two है ना, तो यहाँ पर टू को हमें कैंसिल आउट करवा देना है, तो सिक्सटी फोर को हमें कुछ ऐसे लिखना पड़ेगा ताकि पावर टू के टर्म में हमें मिल जाए। तो सिक्सटी फोर को हम लोग लिख सकते हैं एट का square और उस पर पावर डालना पड़ेगा वन बाई टू। उसी तरह से अंदर वाले सिक्सटी फोर को भी हम लोग लिख सकते हैं एट का square और उस पर पावर डालना पड़ेगा वन बाई टू। एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि ये जो ब्रैकेट है यहाँ पर आपको सेम ब्रैकेट दो बार यूज़ नहीं करना है, दूसरा ब्रैकेट आप यूज़ कर लीजिए। Eight to the power two और उस पर पावर वन बाई टू, उसके बाद यहाँ पर प्लस और वन जो कि पहले से दिया गया था। अब यहाँ पर पावर पर पावर दिख रहा है तो दोनों आपस में मल्टीप्लाई होगा और ये टू टू कैंसिल आउट हो जाएगा तो एट बचेगा सिर्फ, तो एट लिख दिए और अंदर में क्या बचेगा, अंदर में भी एट बचेगा प्लस वन। सेम वही चीज़ आ गया जो कि यहाँ पर आया था। आगे इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर भी सेवेंटी टू ही हमारा आंसर आएगा। आपको इस मेथड से इजी लगा तो आप ऐसे बनाइए, इस मेथड से इजी लगा तो आप ऐसे बनाइए, लेकिन ध्यान ये रखना है आपको कि ऐसा हम लोग तभी कर सकते हैं जब पावर वन बाई टू हो या माइनस वन बाई टू हो, तभी तो उसको हम लोग रेडिकल फॉर्म में कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं और square रूट आसानी से निकाल कर हमारा फाइनल आंसर जो भी होगा उसको पता कर सकते हैं। ये वाला क्वेश्चन भी इसी क्वेश्चन के तरह एकदम भयानक लग रहा है, लेकिन बहुत ईजी है, एकदम आसानी से आप बना सकते हैं अगर आपको सभी फॉर्मूला अच्छे से याद है तो। सब में देखिए नीचे में टू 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 हमें दिख रहा है, इसको हटाने के लिए हमें कुछ ऐसा करना पड़ेगा ताकि थर्टी सिक्स को हम लोग टू के पावर के फॉर्म में लिख सकें। थर्टी सिक्स को हम लोग लिख सकते हैं सिक्स का square, छः पर अगर पावर दो डालेंगे तो थर्टी सिक्स हमें मिल जाएगा। अब हर जगह वही करेंगे, six to the power two, six to the power two, six to the power two सब जगह लिख देंगे।
अब यहाँ पर पावर पर पावर हो गया तो दोनों आपस में मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पर भी दोनों आपस में मल्टीप्लाई होगा और यहाँ पर भी दोनों आपस में मल्टीप्लाई होगा। जब मल्टीप्लाई होगा तो ये ये साफ, ये ये साफ, ये ये साफ, बचेगा यहाँ पर सिर्फ सेवन, यहाँ पर नाइन और यहाँ पर फाइव। तो हम लोग लिख सकते हैं six to the power seven, minus था तो minus, six to the power nine divided by था तो डिवाइडेड बाई, और six to the power five. अब इस वाले स्टेप से इस वाले स्टेप तक कैसे पहुँचे इसको ध्यान से समझिएगा। अगर आप नहीं समझे तो आपको सॉल्व करने के लिए बहुत ही ज़्यादा कैलकुलेशन करना पड़ेगा। Six to the power seven पहले फाइंड करना पड़ेगा, छः को सात बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, six into six into six करके। यहाँ पर छः को नौ बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और फिर दोनों को सब्ट्रैक्ट करके six to the power five यानी कि छः को पाँच बार मल्टीप्लाई करके जितना आंसर आता है उसे डिवाइड करना पड़ेगा। ऐसा ना करना पड़े इसके लिए हम लोग थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे। हम लोग इन दोनों में से कॉमन ले सकते हैं। अगर हम लोग दोनों में से six to the power five को कॉमन ले ले तो ये six to the power five और नीचे वाला जो six to the power five है कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर दो पावर बचेगा और यहाँ पर चार पावर बचेगा। बस वही यहाँ पर इस वाले स्टेप में किए हैं। Six to the power five इससे भी बाहर आ गया और इससे भी बाहर आ गया, यहाँ पर टू पावर बचा और यहाँ पर फोर पावर बचा। अब ये पावर फाइव वाला सिक्स और ये पावर फाइव वाला सिक्स कट गया, बचा six to the power two minus six to the power four. अब इसको सॉल्व करके हमें लिखना पड़ेगा और इसको सॉल्व करके लिखना पड़ेगा, जो कि कंपैरेटिवली इससे तो थोड़ा सा आसान है ही। अब इसको सॉल्व करेंगे तो थर्टी सिक्स हमें मिलेगा, इसको सॉल्व करेंगे तो ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी सिक्स मिलेगा। इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, छोटे नंबर में से बड़े नंबर को घटाना है तो ऑब्वियस सी बात है कि नेगेटिव में आंसर आएगा। कितना आएगा नेगेटिव में आंसर उसको पता करने के लिए इसमें से इसको घटाकर यहाँ पर लिख देंगे तो माइनस ट्वेल्व सिक्सटी हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री में भी हमें वैसे ही सॉल्व करना है, लेकिन क्वेश्चंस यहाँ पे थोड़े से अलग टाइप के हैं। यहाँ पर हमें एक डेसिमल पर पावर दिया गया है और पावर यहाँ पर भी फ्रैक्शनल ही है, तो यहाँ पर भी हमें वही करना है, ऐसा दिमाग लगाना है ताकि ये जो डिनोमिनेटर है वो कैंसिल आउट हो जाए। फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाते हैं। यहाँ पर दिया गया है zero point zero four to the power three by two. Zero point zero four को हम लोग लिख सकते हैं फोर बाई हंड्रेड। ये सब कन्वर्ट करना आपने ऑलरेडी सीख रखा है, तो यहाँ पर लिख देते हैं फोर बाई हंड्रेड और उस पर पावर दे देंगे थ्री बाई टू। अब हमें फोर बाई हंड्रेड को कुछ ऐसे कन्वर्ट करना पड़ेगा ताकि इसका पावर दो आ जाए और ये दो और ये दो आपस में कट जाए और थ्री बचे सिर्फ, ताकि सॉल्व करना ईजी हो। तो फोर बाई हंड्रेड को हम लोग लिख सकते हैं, फोर को तो हम लोग लिख सकते हैं टू का square और हंड्रेड को लिख सकते हैं टेन का square. दोनों पर square आ गया और उस पर पावर है थ्री बाई टू। जब दोनों पर square है तो होल square के फॉर्म में हम लोग लिख सकते हैं। इसको हम लोग लिख पाएंगे two by ten पर पावर टू और इस पर एक और पावर है थ्री बाई टू, तो ये हो जाएगा two by ten to the power two into three by two. ये टू और ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा, सिर्फ यहाँ पर थ्री बचेगा, तो इसको हम लोग लिख पाएंगे two by ten to the power three. तीन पावर है मतलब इसको हम लोग लिख सकते हैं two into two into two और नीचे में भी लिखना होगा ten into ten into ten. ऊपर में आ गया एट और नीचे में आ गया वन थाउजेंड। अब इसको डेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए एट लिख देंगे। नीचे में तीन ज़ीरो हमें दिख रहा है तो तीन डिजिट के पहले पॉइंट डालना पड़ेगा। एक डिजिट ऑलरेडी है, अब हो गया दो डिजिट, अब हो गया तीन डिजिट, पॉइंट यहाँ पर डाल दिए, हो गया डेसिमल में कन्वर्ट। आप अगर इतना लाकर छोड़ देते हैं तो भी आपका आंसर सही होगा, आप अगर इसको डेसिमल में कन्वर्ट करके छोड़ते हैं तो भी आपका आंसर सही होगा। इस वाले बिट को भी हम लोग वैसे ही सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर दिया गया six point two five to the power three by two, यहाँ पर हमें टू को हटाना है तो इसको टू के पावर के फॉर्म में लिखना पड़ेगा। सिक्स पॉइंट टू फाइव को हम लोग लिख सकते हैं six twenty five by hundred. Six twenty five को आप लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव का square और हंड्रेड को आप लिख सकते हैं टेन का square. जब दोनों पर square ही है तो इसको हम लोग ऐसे भी तो लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव बाई टेन का होल square. बस वही चीज़ यहाँ पर डायरेक्टली लिख दिए हैं, ट्वेंटी फाइव बाई टेन का होल square और उस पर से एक और पावर है जो कि थ्री बाई टू है, पहले से ये हमें यहाँ पर दिया गया था। अब यहाँ पर पावर पर पावर हमें दिख रहा है, दोनों पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू टू कट जाएगा और सिर्फ थ्री बचेगा। तो यहाँ पर twenty five by ten to the power three हमें मिल गया। ट्वेंटी फाइव को भी थ्री टाइम्स आपको मल्टीप्लाई करना है, आंसर मिलेगा one five six two five और टेन को भी थ्री टाइम्स आपको मल्टीप्लाई करना है, आंसर मिलेगा थाउजेंड। अब इसको वापस से हमें डेसिमल में कन्वर्ट कर देना है, हमें मिल जाएगा आंसर। यहाँ पर तीन जीरो है ना, तीन डिजिट के पहले पॉइंट डाल देंगे, यहाँ पर मिलेगा fifteen point six two five. अब चलिए इस वाले क्वेश्चन को समझ लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है इतना पर power minus two by five, इसको हमें फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। ये हो जाएगा three one two five divided by one और इस पर पाँच जीरो। पावर में देखिए डिनोमिनेटर में फाइव है तो हमें इसको कुछ ऐसे कन्वर्ट करना पड़ेगा ताकि फाइव पावर के टर्म में लिख सके और ये फाइव ये फाइव कैंसिल आउट हो जाए। इसको लिखने के लिए हमें इसका प्राइम फैक्टराइजेशन चाहिए, तभी हमें पता चलेगा कि किस नंबर को पाँच बार मल्टीप्लाई करने पर इतना आता है। प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो हमें मिलेगा five into five into five into five into five. अब आपको पता चल गया कि three one two five can be written as five to the power five, इसीलिए यहाँ पर थ्री वन टू फाइव को हम लोग लिख सकते हैं five to the power five और यहाँ पर वन और पाँच बार जीरो है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं ten to the power five. दस को जब खुद से पाँच बार मल्टीप्लाई किया जाएगा तो इतना आ जाएगा, आप चेक भी कर सकते हैं। अब five to the power five divided by ten to the power five है तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं five by ten to the power five, बस वही चीज़ यहाँ पर लिख दिए हैं।
Five by ten to the power five. आपको हर स्टेप लिखने का ज़रूरत नहीं है, आपको मन में ही कैलकुलेशन करना है। जितना भी इंपॉर्टेंट स्टेप्स है बस आपको एग्जाम में वही लिखना है। अब यहाँ पर हमें मिल गया five by ten to the power five और उस पर एक और पावर है माइनस टू बाई फाइव। जब दोनों पावर आपस में मल्टीप्लाई होगा, इन दोनों को भी मल्टीप्लाई करके दिखाना नहीं है, दोनों पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये दोनों कट जाएगा, सिर्फ माइनस टू बचेगा। बस यहाँ पर आ गया माइनस टू पावर। अब यहाँ पर दोनों कैंसिल आउट हो सकता है, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो हो गया one by two to the power minus two. अब यहाँ पर इस पावर को पॉजिटिव बनाने के लिए न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर में भेज देंगे, डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में, तो ये हो जाएगा टू पर पावर टू। पहले माइनस टू था, अब आ गया प्लस टू। टू पर पावर टू को सॉल्व करेंगे तो फोर आंसर आ, आंसर आ जाएगा। यही हो गया इस वाले क्वेश्चन का फाइनल आंसर। सबसे अंतिम वाले क्वेश्चन को भी हम लोग वैसे ही सॉल्व कर सकते हैं। इसका सॉल्यूशन हम यहाँ पर लिख दिए हैं, आप इसको खुद से ट्राई कीजिएगा और अगर किसी भी स्टेप में डाउट आए तो आप टेलीग्राम पर पूछ सकते हैं या इस वीडियो के कमेंट में लिख सकते हैं। फाइनली हम दोनों ने एक साथ मिलकर पूरे वर्कशीट को कंप्लीट कर लिया। इसके बचे हुए क्वेश्चन को हम लोग पार्ट टू में पढ़ लेंगे, जिसका लिंक आपको वीडियो के एंड में स्क्रीन पर ही मिल जाएगा। ऐसे वीडियोस बनाने के लिए आपका सब्सक्राइब करना मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। इन सब के बदले में हम आपकी पढ़ाई को और भी ईजी और इंटरेस्टिंग बनाते रहेंगे। अब तक जितने भी वर्कशीट का सॉल्यूशन मैंने अपलोड कर दिया है उनके वीडियोज़ को देखने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और इसके बाद वाले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।